हेलो दोस्तों, नमस्कार आप सबको। The round circle के नॉलेज सर्कल में आप लोगों का स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे Africa और कोरोना वायरस की। मैं पहले ही बता देता हूँ, हम इस वीडियो में कितने केस आए Africa में या उसके क्या क्या इफेक्ट हैं, हम ये डिस्कस नहीं करेंगे। हम बात करेंगे क्या Africa कोरोना वायरस से लड़ने में सक्षम है, क्या वो इबोला वायरस से लड़ने में सक्षम था। तो आइए जानते हैं इस बारे में। यह आर्टिकल मैंने पहले अखबार में पढ़ा था, फिर मैंने ऑनलाइन देखा तो मैं हैरान रह गया, क्या कुछ ऐसा भी हो सकता है? पॉलिटिशियंस अपने फ़ायदे के लिए देश को बर्बाद करने में लगे हैं। ये न्यूयॉर्क टाइम्स का आर्टिकल है, इसमें बताया गया कि दस देशों के पास तो कोई वेंटिलेटर्स नहीं है और प्रॉब्लम ये नहीं है, प्रॉब्लम हम आगे डिस्कस करेंगे एक एक करके। तो हम बात करते हैं जो आपने न्यूज़ में पढ़ा होगा कि Africa कंटेंट में बिल्कुल बहुत कम केस आए हैं। मैं आपको बता दूं, Africa में सबसे कम केस इसलिए आए हैं क्योंकि वहाँ सबसे कम टेस्टिंग हुई है। अगर वहाँ प्रॉपर टेस्टिंग की जाए एक स्टडी के हिसाब से, वहाँ से जो अभी केस है उससे पाँच से आठ गुना तक केस बढ़ सकते हैं। और ये कोरोना वायरस के जो टॉप टेन देश हैं उनमें शामिल हो सकते हैं Africa के कुछ देश। सेंट्रल Africa के south sudan देश में जिसकी पॉपुलेशन एक पॉइंट एक करोड़ है, उसके पास पाँच उपराष्ट्रपति हैं और चार वेंटिलेटर्स। आप ये समझिए, वो अपने नागरिकों को छोड़िए, अपने उपराष्ट्रपति को ही नहीं बचा सकते। मान लीजिए उनके उपराष्ट्रपति को भगवान ना चाहे हो जाए, पांचों को कुछ हो जाए तो उनके लिए ही वेंटिलेटर्स नहीं है और बाद में बच गए उनके राष्ट्रपति। आप नागरिकों को भूल जाइए, उनके लिए नहीं है। और the central African Republic के पास तीन वेंटिलेटर हैं जिसकी पॉपुलेशन पचास लाख है और लाइबेरिया के पास छः हैं, तो उनमें से एक बैठा है यूनाइटेड स्टेट एम्बेसी के गेट के पीछे। डब्ल्यू एच ओ के हिसाब से जहाँ यूएसए में एक लाख सत्तर हज़ार से भी ज़्यादा वेंटिलेटर्स हैं, वहीं अफ्रीकन के इकतालीस देशों में दो हज़ार से भी कम है। और जो हमने पहले बता ही दिया था कि दस देशों के पास तो कुछ है ही नहीं। देखिए, जिस बारे में हम बता रहे थे south sudan, ये बिल्कुल सेंटर ऑफ Africa में, इसके पास यही है सी ए आर। और मैं आपको एक बा-, एक और बात बताना चाहूँगा, ये मान लीजिए जो ये साउथ ऑफ Africa है, मीन्स Africa के, Africa कंटिनेंट का जो साउथ है, और ये, ये हिस्सा फिर भी इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, यहाँ डेवलपमेंट है, जैसे साउथ Africa हो गई, मेडागास्कर हो गई, जैम्बिया हो गए, पर यहाँ libya, अल्जीरिया, नाइजर, यहाँ बहुत बुरा हाल है। और जो अब आप ये लिस्ट देख रहे हो, ये उस बारे में कि किस देश के पास कितने वेंटिलेटर्स हैं और पर पर्सन कितने वेंटिलेटर्स हैं। सोमालिया के पास एक भी नहीं है, और एक नहीं ऐसे नौ देश और हैं जिसके पास कोई भी वेंटिलेटर्स नहीं है। डीआर कोंगो की पॉपुलेशन दस करोड़ है और वेंटिलेटर्स हैं पाँच करोड़, मीन्स हर वेंटिलेटर्स पे दो करोड़ लोग हैं। और ऐसे ही आप ये सारी लिस्ट देख सकते हो, कोई ज़्यादा फर्क नहीं है, सारी की सारी ऐसी ही है। वेंटिलेटर्स की कमी देखते हुए nigeria की फाइनेंस मिनिस्ट्री ने ट्वीट कर elon musk की मदद मांगी थी, जो टेस्ला के फाउंडर हैं। हालांकि उन्होंने इकतीस मार्च को मांगी थी, हालांकि उन्होंने बाद में ये ट्वीट डिलीट कर दिया, पर जो उनको ट्वीट से लोगों को समझाना चाहते थे, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड को बोला, बताना चाहते थे कि Africa में वेंटिलेटर्स की बहुत कमी है। इसी को देखते हुए jack ma ने अपना हाथ आगे बढ़ाया था और पूरे कंटिनेंट को पाँच सौ वेंटिलेटर्स दान किए थे। और यही नहीं, बीस अप्रैल को भी उन्होंने कोरोना वायरस से बचने के लिए ज़रूरी सामान जैसे मास्क, टेस्ट किट्स, वेंटिलेटर्स वगैरह Africa कंटिनेंट में भेजे थे।
वैसे कोई कंपैरिजन नहीं है, पर इससे आपको अच्छा समझ आएगा। जहाँ यूरोप में हर दस लाख के लिए चार हज़ार बेड हैं, मीन्स आप ये समझिए डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट है कि यूरोप में दस लाख लोगों पे के लिए चार हज़ार बेड हैं, और वहीं Africa के तिरतालीस देशों के लिए दस लाखों में से सिर्फ पाँच। आप कंपेयर कर रहे हो चार हज़ार और पाँच, जहाँ दस लाख के लिए चार हज़ार बेड है, वहीं Africa में दस लाख के लिए सिर्फ पाँच बेड हैं। और यही आप ये बेड्स की बात, ये बेड्स की बात थी। और Ventilators में जैसे हमने आपको पहले ही बताया, जहाँ यूएसए के पास एक लाख सत्तर हज़ार है, टोटली अफ्रीकन कंट्रीज़ के पास सिर्फ दो हज़ार Ventilators हैं। और आप इंडिया की जानना चाहो तो इंडिया के पास चालीस हज़ार प्लस Ventilators फिलहाल मौजूद हैं और बहुत सारे बनने लग रहे हैं। Ventilators तो बाद में चाहिए होता है ना, सबसे पहले चाहिए होता है वहाँ साफ पानी। सब सारन जो कंट्री हैं वहाँ सिर्फ पंद्रह परसेंट लोगों के पास हाथ धोने के लिए साफ पानी है। और लाइबेरिया में तो इससे भी बुरा हाल है, सतानवे परसेंट घरों के पास तो पानी ही नहीं है, वे हाथ कहाँ से धोए, ना साबुन है ना पानी है। ये दो हज़ार सत्रह की रिपोर्ट है खैर, पर इस कुछ ज़्यादा चेंज नहीं हुआ, नाइन्टी सेवन का नाइन्टी सिक्स से नाइन्टी फाइव हो गया हुआ है ज़्यादा से ज़्यादा। आप सोच रहे हो कि वहाँ इतने कम Ventilators क्यों हैं, वहाँ की सरकार क्या ध्यान नहीं देती। देखिए सिर्फ तीन परसेंट लोगों को ही चाहिए होता है, मीन्स जो पेशेंट्स होते हैं उसमें से सिर्फ तीन परसेंट लोगों को चाहिए होता है Ventilators. और वहाँ की जो सरकार है, जो आर्मी है, जो राजा है, जो भी हैं, उनको कोई मकसद नहीं है, उनका कोई वो नहीं है कि तीन परसेंट लोगों की जान बचाने के लिए इतना पैसा खर्च हो। उनके लिए तीन परसेंट लोगों की कोई कीमत नहीं है। वेंटिलेटर से ज़्यादा चाहिए होती है ऑक्सीजन। करीब बीस परसेंट पेशेंट जो होते हैं उनको ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। और आपने न्यूज़ में भी देखी, कुछ दिन पहले आई थी कि किसी हॉस्पिटल में ऑक्सीजन चाहिए थी पर वहाँ थी नहीं, तो वहाँ पास के एक जीन्स बनाने की फैक्ट्री से उपलब्ध कराई गई थी जो वहाँ ब्लीचिंग प्रोसेस के लिए काम आती है। आखिर इंसान इंसान के काम आता है, कोई सरकार, कोई राजा, कोई डिक्टेटर काम नहीं आता। तो बस इसीलिए कहते हैं इंसानियत को बचाए रखें। आपने ये तो देख लिया कि इतना बुरा हाल है, पर ये इतना बुरा हाल है क्यों है, इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ एक आर्थर ए गोल्डस्मिथ की बुक्स पे, Mancur Olson theory and the third world. उसमें साफ साफ कहा गया है पेज नंबर 471 और 472 पे कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की। पर मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये देखिए, अब जो Africa के चौवन देश हैं, Africa कंटिनेंट में चौवन है, ये यूएन मानता है। जो Africa यूनियन है वो पचपन देश मानता है और जो यूएन है वो चौवन देश मानता है। तो हम थोड़ी यूएन के मानते हैं, ऑफिशियली थोड़ा ज़्यादा लगता है। चौवन देश में से चालीस ने तख्ता पलट देख चुका है, तो ये कहाँ की स्टेबिलिटी है? और ये तो कुछ भी नहीं है। सिर्फ दो हज़ार दस से, दो हज़ार दस से बत्तीस अटैम्प्ट हो चुके हैं तख्ता पलट की। इसमें हालांकि कुछ सफल हुए, कुछ नहीं सफल हुए, पर वो मैटर नहीं करता। ये कहाँ की स्टेबिलिटी है? मैं आपको बताना चाहूँगा, जो तेईस अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं उन्होंने कम से कम तीन बार तो तख्ता पलट देख चुके हैं। आप स्टेबिलिटी देख रहे हो, हैरान हो ना, तीन बार। अगर आप ये देख के हैरान हो तो आप ये तो देखना है ना। बर्किना फासो ने दस बार तख्ता पलट देख चुके हैं, और ऐसे ही nigeria, ऐसे ये सारे देश इतने इतने तख्ता पलट देख चुके हैं। तो इसके लिए आपको समझ ही गए होंगे कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बहुत ज़रूरत है एक इकोनॉमिक डेवलपमेंट की, किसी भी देश की डेवलपमेंट के लिए। पूरे वर्ल्ड में जो एवरेज पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है वो है जीरो पॉइंट टू।
समझ रहे, बहुत कम है, है ना। हालांकि ये जो जितनी भी लिस्ट है ये सारी अफ्रीकन कंट्रीज़ की है, मैंने आपके लिए अलग छाट दी, वरना पूरे देश की होती, पर वो बहुत भीड़ हो जाती इसमें। देखिए 0.2 से ऊपर बहुत कम है, चल इसको भी मान लीजिए आप, ये भी आप देख रहे हो, बस ये हैं जो पॉलिटिकल कहीं ना कहीं पॉलिटिकल स्टेबल हैं, और ये जितनी सारी भी हैं सारी पॉलिटिकल अनस्टेबल हैं। मीन्स यहाँ तख्ता पलट बहुत बार हो चुका है, हुआ नहीं तो ये देख चुके हैं। देखिए हालांकि इस वर्ल्ड में सबसे कम libya नहीं है, सबसे कम है यमन जिसकी 3.0 है, माइनस थ्री पॉइंट ज़ीरो, और सबसे अच्छी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है मोनाको की जिसकी 1.61 थी। ये थी हमारी एक छोटी सी पेशकश कि Africa देश की सक्षम है और सक्षम नहीं है तो वे क्यों नहीं है। उम्मीद आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, share, subscribe and have a good day. Thank you.